दोस्तों, आज के समय में इंटरनेट भारत में लगभग हर आदमी इस्तेमाल कर रहा है, चाहे वो एंटरटेनमेंट के लिए हो या कमाई के लिए या फिर कोई बुकिंग करने के लिए या ऐसे किसी अन्य काम के लिए। दोस्तों, मोबाइल नेटवर्क प्रोवाइडर्स के इंटरनेट की बात करें तो मोबाइल नेटवर्क प्रोवाइडर्स का इंटरनेट कनेक्शन स्टेबल नहीं होता है और कई जगहों पर तो बिल्डिंग के अंदर ठीक से नेटवर्क भी नहीं आता। इसके अलावा भारत में काफ़ी सारे लोगों के पास अभी भी 4G phones नहीं है, जिसकी वजह से उनको मोबाइल इंटरनेट कनेक्शन की स्पीड इतनी तेज नहीं मिल पाती। इसीलिए लोग आजकल वाईफाई कनेक्शन के थ्रू इंटरनेट इस्तेमाल करने को ज़्यादा प्रेफर करते हैं, जिससे उनको अच्छी स्पीड भी मिलती है। साथ ही वे अपने फ़ोन के अलावा अन्य डिवाइसेस जैसे कि लैपटॉप, टैबलेट या टीवी को कनेक्ट करके उन पे एक साथ इंटरनेट इस्तेमाल कर पाते हैं। इसके अलावा यदि हेल्थ बेनिफिट्स की भी बात करें तो मोबाइल नेटवर्क से काफ़ी ज़्यादा रेडिएशन होता है, जिसके मुकाबले वाईफाई इस्तेमाल करने में रेडिएशन बहुत ही कम होता है। दोस्तों, ये तो हो गई इंटरनेट और वाईफाई के फायदों की बात, पर क्या आप जानते हैं कि PM wani यानी कि प्रधानमंत्री wifi access network interface scheme के तहत आप अपने घर से ही पब्लिक डेटा ऑफिस ओपन करवा के वाईफाई की सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं और अच्छी खासी अर्निंग भी कर सकते हैं। इतना ही नहीं, इसमें अर्निंग करने के और भी तरीके हैं जिनके बारे में हम आपको वीडियो में पूरी डिटेल में बताएंगे। दोस्तों, इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, हमारा इंस्टाग्राम पेज भी है जिस पर हम मनी मोटिवेशन एवं अर्निंग से रिलेटेड रेगुलर पोस्ट डालते हैं। आपको हमारा इंस्टा हैंडल अभी अपनी स्क्रीन में दिख रहा होगा और इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से जाके इसे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों, चलिए अब आपका ज्यादा समय वेस्ट ना करते हुए मैं सीधे आपको इस बिजनेस की डिटेल्स बताता हूँ। PM wani भारत के हमारे करंट प्राइम मिनिस्टर द्वारा दिसंबर 2020 में लॉन्च की गई थी। इस स्कीम का उद्देश्य सभी छोटे बड़े शहरों एवं दूर दराज के गांव तक वाईफाई की सेवा पहुंचाना है, जिससे कि सभी लोग इंटरनेट का इस्तेमाल अपने बिजनेस, पढ़ाई या अन्य लाभकारी चीजों के लिए कर सकें। दोस्तों, यदि आप PM wani scheme के साथ जुड़कर pdo यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफिस खोलना चाहते हैं तो इसमें ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को प्रमोट करने के लिए और छोटे दुकानों या अन्य छोटे बिजनेसेस को भी इससे जोड़ने में प्रोत्साहन करने के लिए सरकार ने इसमें लाइसेंस की शर्त हटा दी है। यानी कि अब आपको ये pdo खोलने के लिए कोई भी लाइसेंस की जरूरत नहीं होगी और ना ही आपको डीओटी यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन को कोई भी फीस देने की जरूरत पड़ेगी। ये आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पड़ेगा। साथ ही यदि आप पीडीओए यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफिस एग्रीगेटर भी बनना चाहते हैं तो भी आपको किसी लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप केवल इसके लिए रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करके काम शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको pdo या पीडीओए ये क्या है अभी समझ में नहीं आ रहा है तो चिंता मत कीजिए, मैं अभी आपको इस स्कीम की सारी डिटेल्स समझाऊंगा। दोस्तों, PM wani के तहत पब्लिक वाईफाई के इस्तेमाल के लिए कस्टमर को अपने फोन में एक ऐप डालना होगा, जिसके बाद वो इस ऐप की मदद से पब्लिक वाईफाई नेटवर्क्स का इस्तेमाल कर सकता है। यहाँ पे कस्टमर अपनी डेटा यूजेज के हिसाब से पैक्स खरीद सकता है, जैसे कि यदि उसकी रिक्वायरमेंट कम जीबी की है तो वो एक जीबी का पैक या फिर ज्यादा रिक्वायरमेंट के हिसाब से ज्यादा बड़ा पैक भी खरीद सकता है। अब इसमें कस्टमर का फायदा ये है कि जैसे ही वो एक पब्लिक वाईफाई नेटवर्क के एरिया से किसी दूसरे पब्लिक वाईफाई नेटवर्क के एरिया में जाता है तो उसका वाईफाई ऑटोमेटिकली इस ऐप के थ्रू स्विच हो जाएगा और वो अपने बचे हुए डेटा का इस्तेमाल दूसरे नेटवर्क में भी कर पाएगा। इसके अलावा यहाँ कस्टमर को ये भी फायदा है कि यहाँ पे डेटा का रेट भी काफी कम है। यदि हम रेट्स की बात करें तो यहाँ पे कस्टमर को करीब एक जीबी का एक रुपए तक ही लगेगा, जो कि आपके मोबाइल डेटा पैक से काफी सस्ता पड़ता है। इसके अलावा इसका कनेक्शन भी मोबाइल इंटरनेट कनेक्शन के मुकाबले काफी ज्यादा स्टेबल होता है। इन्हीं बेनिफिट्स की वजह से आपको ये वाईफाई एक्सेस पॉइंट लगाने के बाद कस्टमर्स ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लोग खुद ब खुद चल के आपके पास इसके लिए आएंगे। दोस्तों, अब ये समझने के लिए कि इस बिजनेस को करके कैसे इनकम जनरेट कर सकते हैं, तो इससे पहले हमें ये समझना होगा कि ये बिजनेस काम कैसे करता है और इसमें अलग-अलग लेवल पे किस प्रकार से लोग कमा सकते हैं। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इस स्कीम के अंदर आप अकेले जुड़ के या फिर अपने कुछ पार्टनर्स के साथ या फिर अगर आपकी कोई कंपनी है तो उसके थ्रू जुड़ के भी इसमें अलग-अलग प्रकार से इनकम जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें सबसे ऊपर के लेवल पे एक सेंट्रल रजिस्ट्री होगी जिसके अंदर सभी ऐप प्रोवाइडर्स और पीडीओए का डिटेल्स मेंटेन होगा। यह सेंट्रल रजिस्ट्री गवर्नमेंट के ही विभाग सी डॉट यानी कि centre for development of telematics द्वारा मेंटेन की जाएगी। अब इसमें नेक्स्ट लेवल पे आता है ऐप प्रोवाइडर। दोस्तों, ऐप प्रोवाइडर इसमें वो लोग होंगे जो PM wani को यूज करने के लिए एप्लीकेशंस बनाएंगे। इस एप्लीकेशन के थ्रू वाईफाई यूजर्स रजिस्टर करके अपने आसपास के वाईफाई हॉटस्पॉट्स को ढूंढ पाएंगे एवं उनसे कनेक्ट कर पाएंगे। इसके अलावा जब भी वो यूजर एक हॉटस्पॉट से दूसरे हॉटस्पॉट की तरफ जाएगा तो इस ऐप के थ्रू उसका हॉटस्पॉट ऑटोमेटिकली अगले हॉटस्पॉट पे स्विच कर दिया जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे ऐप प्रोवाइडर बनने के लिए आपको कंपनीज एक्ट 2013 में रजिस्टर्ड होना चाहिए, जिसके बाद आपको इनकी वेबसाइट सरल संचार में जाके रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट करना होगा। इसके रजिस्ट्रेशन में सात दिन का वक्त लगता है, जिसके बाद ऐप प्रोवाइडर बनके आप अपने ऐप के यूजेज पे पैसे कमा सकते हैं। जिस समय मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस समय अभी तक 33 लोग ई प्रोवाइडर्स की तरह यहाँ पे रजिस्टर्ड हैं। दोस्तों, अब इसमें नेक्स्ट लेवल होता है पीडीओए ऑफिस यानी कि पब्लिक डेटा ऑफिस एग्रीगेटर। इसका मुख्य तौर पे ये काम होता है कि ये सेंट्रल रजिस्ट्री और पीडीओ के बीच में एक एक्सचेंज की तरह काम करता है, यानी कि पीडीओस के जितने भी कस्टमर्स के कनेक्शन का रिक्वेस्ट आता है उनको प्रोसेस करके फुलफिल करना एवं यदि पीडीओस को कोई परेशानी आ रही है तो उनको सपोर्ट प्रोवाइड करना और इनके इश्यूज को सॉल्व करने का काम पीडीओएस का होता है। दोस्तों, यदि आप पीडीओए की तरह रजिस्टर करके यहाँ पैसे कमाना चाहते हैं तो आपकी कंपनी को कंपनीज एक्ट 2013 में रजिस्टर्ड होना चाहिए। ऐसा करने के लिए आपको उनकी वेबसाइट सरल संचार पर जाके पीडीओए की तरह रजिस्टर करना है। इसके रजिस्ट्रेशन में आपको अपनी कंपनी से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स एवं अन्य डिटेल्स इनकी पोर्टल में फिल करना होगा, जिसके बाद मैक्सिमम सेवन डेज का वक्त लगेगा और उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपके पास मिल जाएगा। फिर आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद इनके पोर्टल पर लॉगिन करके सिक्योरिटी सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा, जिसके बाद आप पीओएस को कनेक्ट करके उनकी डिटेल्स एंटर करवाना शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे आप सेम कंपनी को पीडीओए एवं ऐप प्रोवाइडर दोनों की तरह ही रजिस्टर करवा सकते हैं और दोनों ही तरीके से इनकम कर सकते हैं। दोस्तों, इसके बाद यदि आपकी कोई कंपनी नहीं है और आप अपने घर से ही या बहुत छोटे स्तर से या फिर आपके पास यदि कोई शॉप है या छोटा ऑफिस है और इसके थ्रू ही इस स्कीम से जुड़कर अर्निंग करना चाहते हैं तो आप यहाँ pdo यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफिस के तौर पर जुड़ सकते हैं। दोस्तों, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफिस का काम है वाईफाई सर्विसेज लोगों तक पहुंचाना, यानी कि जो भी लोग वाईफाई नेटवर्क्स अपने फोन में देखेंगे, pdo का काम होगा उन वाईफाई नेटवर्क्स को बनाना एवं मेंटेन करना, जिससे कि कस्टमर्स को रेगुलरली वाईफाई एक्सेस मिलता रहे। अब यदि आप किसी बिल्डिंग में रहते हैं और अपने घर से भी काम करना चाहते हैं तो भी आप एक ब्रॉडबैंड कनेक्शन लेकर और उस पर एक वाईफाई एक्सेस पॉइंट लगाकर अपना काम pdo की तरह शुरू कर सकते हैं। आप अपनी बिल्डिंग के लिए वाईफाई हॉटस्पॉट की सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं। इसी प्रकार आप अपने शॉप्स, स्कूल्स, कॉलेजेस या फिर अन्य मार्केट प्लेसेस में वाईफाई हॉटस्पॉट बनाकर pdo की तरह जुड़ सकते हैं। दोस्तों, अब अगर आप सोच रहे होंगे कि कस्टमर आपके वाईफाई का इस्तेमाल क्यों करेगा, तो इसका जवाब मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में ही दिया था कि मोबाइल डेटा के मुकाबले वाईफाई हॉटस्पॉट को इस्तेमाल करना काफी सस्ता भी होगा और ये एक स्टेबल कनेक्शन भी होगा, जिससे आपके कस्टमर कम रेट में अच्छी सर्विस ले पाएंगे और आपका कस्टमर बेस बढ़ता चला जाएगा। अब यहाँ पर अगर हम प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो आपको प्रति जीबी के सेल पे यानी कि प्रति जीबी यूजेज पे आपको 15 से 20 पैसे का प्रॉफिट मार्जिन होगा। और आजकल लोग जिस तेजी से डेटा का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उससे आप अंदाजा लगा ही सकते हैं कि आप इससे कितना अच्छा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी पूरी जानकारी PM wani scheme एवं उससे जुड़े इनकम जनरेशन आइडिया के बारे में। यदि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। यदि आप इस प्रकार की जानकारी फ्यूचर में भी चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबाएं। इसके अलावा यदि आपका हमारे लिए कुछ सवाल हो या फिर आप हमें कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं या फिर कमेंट में भी लिख सकते हैं। धन्यवाद।